Indian space research organisation ISRO ISRO ने आज Sriharikota से advance इमेजिंग एंड मैपिंग सैटेलाइट CARTOSAT-3 launch किया। इस सैटेलाइट के साथ ही तेरह कमर्शियल नैनो सैटेलाइट भी लॉन्च की गए। ISRO का ये लॉन्च पूरी तरह कामयाब रहा। ISRO के चेयरमैन के के शिवन ने बताया कि CARTOSAT-3 भारत का अब तक का सबसे एडवांस सैटेलाइट है। इसके साथ ही ये अब तक का हाईएस्ट रेजोल्यूशन सिविलियन सैटेलाइट है जो ISRO ने बनाया है। ये अंतरिक्ष से अंतरिक्ष से पृथ्वी पर आधे मीटर की दूरी तक फोटो खींच सकता है, यानी पृथ्वी से आधा मीटर ऊपर तक वो फोटो खींच सकता है अंतरिक्ष से। CARTOSAT-3 का इस्तेमाल अर्बन प्लानिंग, रूरल रिसोर्स और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए किया जाएगा। इसके साथ ही CARTOSAT-3 कोस्टल ज़मीन के इस्तेमाल, जो तटीय जो ज़मीनें होती हैं, समुद्र के इलाके की ज़मीनें, और ज़मीन के लिए लोगों की बढ़ती मांग को भी पूरा करेगा। CARTOSAT-3 मिलिट्री से जुड़े कामों के लिए भी इस्तेमाल किया जाएगा। लॉन्च के कामयाब होने पर क्या कहा के शिवन ने, आइए सुनते हैं।
PSLV C-47 precisely injected CARTOSAT-3 and 13 customer satellites successfully in the desired orbit of 509 kilometer. CARTOSAT-3 is the Indian highest resolution civilian spacecraft. We are having 13 missions up to March. These 13 missions comprises of the 6 launch vehicle missions and 7 satellite missions we are targeting before March.
बातचीत के लिए मेरे साथ हैं एस्ट्रोनॉमर खगोल शास्त्री tarun sharma. बहुत शुक्रिया तरुण अपना समय हमें देने के लिए। मेरा सवाल आपसे ये है कि ISRO के ट्रैक रिकॉर्ड की आप किस तरह से समीक्षा करेंगे, क्रिटिकल अप्रेजल करेंगे?
थैंक यू विनोद सर। देखिए, ISRO जो है इंडियन सब कॉन्टिनेंट या फिर हमारी कंट्री का जो है एक तरह से आप एक, एक एग्जाम्पल वो सेट करती है कि कोई भी एजेंसी कैसे काम करेगी। क्योंकि आप स्टार्टिंग की अगर बात करें, जब विक्रम साराभाई ने ISRO की स्थापना की, ओके, उस टाइम पे हमारे पास ऐसे मुद्दे थे कि हम स्पेस में जाने के बारे में सोच भी नहीं सकते थे। और उस टाइम भी बहुत सारे लोगों ने विक्रम साराभाई को आ, मना किया, डीमोटिवेट किया कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। बट उनकी बहुत आगे की सोच थी और उनके जो साथी थे उनकी बहुत आगे की सोच थी कि आगे जाके हमें बहुत फ़ायदा करने वाले हैं। उसी के बेसिस पे ISRO की शुरुआत हुई।
जी।
और ISRO के साथ हमेशा ये चीज़ रही कि उन्हें हमेशा बहुत कम बजट दिया गया है, ठीक है। तो हम हमेशा बहुत कम बजट पे एक बेहतर काम करने के शुरू से ही हमें आदत रही है और वही ISRO आज तक करते हुए आया है और यही उसकी सक्सेस स्टोरी आप एक तरह से कह सकते हैं।
जी।
क्योंकि स्टार्टिंग की बात करें, आर्यभट्ट से स्टार्ट होके आज हम इस मुकाम पे पहुंच गए हैं कि हमने मंगल पे अपना पहला स्पेस क्राफ्ट भेज दिया है और हम पहले ऐसे देश बने जो कि पहली बार में सफल हुए।
जी।
साथ के साथ में हम चांद पे पहुंचे और चांद पे हमने पानी की खोज की, ठीक है। और ये सब बाकी दुनिया, बाकी जितने भी देश स्पेस में काम करते हैं या स्पेस एजेंसी जिनमें काम करती हैं, उनके मुकाबले बहुत ही कम बजट पे किया है।
जी। जी।
तो सबसे बड़ी सक्सेस स्टोरी तो ISRO की ये है कि कम बजट में बेहतर काम करके दिखाया है।
जी। हम आगे बढ़ेंगे। वैसे ISRO की शुरुआत एक छोटे से फ्रेंच रॉकेट से हुई थी और तब से देखिए अब तक कहाँ पहुँच गए हैं हम। ISRO को हम भारत की सक्सेस स्टोरी कह सकते हैं, जैसे कि tarun sharma भी कह रहे हैं। ISRO की सफलताओं का क्रेडिट मौजूदा सरकार ने कई बार लेने की कोशिश की है, खासकर प्रधानमंत्री ने, लेकिन ISRO की सारी सफलताओं की शुरुआत इस सरकार के आने से पहले हुई है। बल्कि हाल ही में ISRO ने मिशन चंद्रयान 2 लॉन्च किया था। इस लॉन्च के ठीक पहले 12 जून को ISRO में साइंटिस्ट और इंजीनियर्स को मिलने वाले दो एडिशनल इंक्रीमेंट्स वापस ले लिए गए थे। ISRO के स्पेस इंजीनियर्स एसोसिएशन ने तब कहा था कि वो पूरी तरह से सिर्फ अपनी तनख्वाह पर निर्भर है, निर्भर है। ऐसे में इंक्रीमेंट्स का वापस लेना अच्छा कदम नहीं है। इस बीच ISRO के प्राइवेटाइजेशन की, निजीकरण की भी कोशिश हुई। 2019 में NSIL, new space India limited, जो इंडिया स्पेस डिपार्टमेंट के तहत आता है, NSIL इसलिए बनाया गया ताकि ISRO से प्राइवेट कंपनियों को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की जा सके। जुलाई 2018 में ISRO ने अपने स्पेस एप्लीकेशन सेंटर के डायरेक्टर तपन मिश्रा को निकाल दिया। <clears throat> तपन मिश्रा को निकाले जाने से पहले ISRO ने दो प्राइवेट और एक सरकारी कंपनी के साथ 27 सैटेलाइट्स बनाने का करार किया था। तपन मिश्रा ISRO के मिशन को किसी भी तरीके से प्राइवेटाइज किए जाने के खिलाफ थे। मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है तरुण, आप एस्ट्रोनॉमर हैं, आप खगोल शास्त्री हिंदी में बोलते हैं। खगोल शास्त्री को आम बोलचाल की जुबान में क्या कहा जाएगा मैं नहीं जानता, लेकिन आप उस दुनिया की तलाश में रहते हैं जिसके बारे में कहा जाता है कि सितारों से आगे जहां और भी।
बिल्कुल।
मैं ठीक कह रहा हूं?
बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म? आप ISRO के काम, ISRO के साथ अपना काम करना ज्यादा महसूस करेंगे या किसी प्राइवेट कंपनी के साथ?
ये डिपेंड करेगा कि प्राइवेट कंपनी कौन है और किस लेवल पे काम कर रही है।
आपको सब मालूम है, जो मौजूदा हैं, आप बताइए।
क्योंकि अगर हम मौजूदा हालात में बात करें तो इंडिया में क्योंकि स्पेस टेक्नोलॉजी ऐसी है कि कभी भी आप अगर प्राइवेट फर्म्स को ट्रांसफ़र करते हैं तो उस पर बहुत सारी आपको रेगुलेशंस लगानी होती है और गवर्नमेंट कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज ये बहुत क्रिटिकल टेक्नोलॉजी है स्ट्रेटजी के हिसाब से और सिक्योरिटी के हिसाब से, ठीक है। तो मौजूदा हालात में तो ISRO के लेवल की कोई नहीं है। द रीज़न क्योंकि वो टेक्नोलॉजी कोई और डेवलप कर ही नहीं सकता है लीगली, ठीक है।
जी।
लेकिन पर्सनल लेवल पे अगर मैं जाऊं तो अगर हम इसमें प्राइवेटाइजेशन पे जाते हैं तो मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि आगे जाके ये एक इंक्लूसिवनेस की तरफ जाएगा, क्योंकि अभी क्या है, बहुत कम लोग ISRO के साथ काम कर सकते हैं और जो आ, जो ISRO काम कर रही है वो एक तरह से क्लोज डोर है, ठीक है। बहुत कम लोगों को पता होता है कि अंदर क्या चल रहा है। सेकेंड थिंग कि एक जनरल नोशन होता है कि मैक्सिमम गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस, जैसे कि इससे पहले आप पीएसयूज की बात कर रहे थे, कि जो परफॉर्मेंस होती है वो अप टू द मार्क नहीं होती है, जैसे हम उनसे चाहते वर्क कल्चर, ठीक है, आपका आ, कह सकते हैं इंसेंटिव्स उतने स्ट्रांग नहीं होते हैं, साथ में जो मोटिवेशन होता है वो बहुत स्ट्रांग नहीं होता है, एंड क्वालिटी कहीं ना कहीं पे कॉम्प्रोमाइज़ होता है।
वर्क कल्चर की बात है जहाँ तक,
ISRO अभी तक नहीं किया है, ISRO ने अभी तक ऐसा नहीं किया, ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है। लेकिन हर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के साथ ऐसा होता है, एम्प्लॉयज़ भी थोड़े uh, मैं कह सकता हूँ ढीले हो जाते हैं कि सरकारी काम है, चल रहा है, चलने दो, ठीक है।
तो मतलब ISRO को, मैं समझ गया आपकी बात, तो लेकिन ISRO को थोड़ा अलग रखा जाए, उसको मतलब परहेज बरता जाए, परहेज बरता जाए उसके साथ कि हमें मालूम नहीं कौन सी प्राइवेट कंपनियां हैं, उनके इंटरेस्ट क्या हैं, उनके विदेशी कौन से उनके पार्टनर हैं।
अभी तक रखा गया है, बिल्कुल अभी तक रखा गया है,
हुँ?
बिल्कुल इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि आ, आगे अगर प्राइवेटाइजेशन जाता है तो प्राइवेटाइजेशन किस व्यू पॉइंट से किया जा रहा है, इस व्यू पॉइंट से कि आगे जाके वो हमारे स्पेस प्रोग्राम की प्रोग्रेस में हेल्प करेंगे और इंडियन सिटीजन्स को ओके इन्वॉल्व करेंगे, उस एंगल से करेंगे तो मैं बहुत अच्छा मानूंगा इसका।
जी। जी।
क्योंकि अगर आप देखें नासा भी अब प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर प्रोजेक्ट्स बना रही है, वो बोइंग के साथ काम कर रही है, स्पेस एक्स के साथ काम कर रही है एंड वर्जिन गैलेक्टिक के साथ काम कर रहे हैं। So even NASA is going to private firms.
बहरहाल ये तमाम कंपनियां ऐसी हैं, आपने बोइंग वगैरह का नाम लिया जो एस्टैब्लिश कंपनियां हैं जो मैन्युफैक्चर करती हैं। हमारे यहाँ ऐसी कंपनियां नहीं हैं अभी, हुँ? ले देकर गिने चुने दो एक नाम ही सामने आते हैं जो इंडस्ट्रियलिस्ट के नाम हमारे सामने आते हैं। बहरहाल जाने माने साइंटिफिक जर्नल, जर्नल नेचर में मई 2019 में एक आर्टिकल छपा था। आर्टिकल में बताया गया था कि किस तरह मोदी सरकार स्यूडो साइंस को बढ़ावा दे रही है। स्यूडो साइंस माने छद्म विज्ञान, जैसे छद्म धर्मनिरपेक्षता जिसे मोदी सरकार की पार्टी ने ही चलन में लाया था, जैसे छद्म हिंदू जिसे हम चलन में ला रहे हैं।
बहरहाल आर्टिकल में कहा गया था कि भारत के वैज्ञानिक रिसर्च और साइंस में कम होते फंड को लेकर परेशान हैं। वैज्ञानिकों में इस बात को लेकर भी चिंता है कि देश में अब ऐसा नेता और पब, ऐसे नेता और पब्लिक फिगर्स बढ़ते जा रहे हैं जो ऐसे बयान देते हैं जो विज्ञान की दुनिया में बिल्कुल बेमानी है। बीजेपी नेता सत्यपाल सिंह ने डार्विन की थ्योरी को ही गलत बता दिया है। हमारे प्रधानमंत्री ने खुद कहा था कि क्लाइमेट चेंज नहीं हो रहा, बल्कि हम चेंज हो रहे हैं और गणेश जी प्लास्टिक सर्जरी से बने थे। एचआरडी मिनिस्टर रमेश पोखरियाल ने कहा कि एटम और मॉलिक्यूल के बारे में सबसे पहले ऋषि चरक ने व्याख्या की थी। Council of scientific and industrial research के पूर्व साइंटिस्ट गौहर रजा कहते हैं कि बीजेपी की राजनीति साइंस में विश्वास नहीं रखती, बेशक इलाज के लिए इसके नेता लगातार विदेश जाते रहते हैं। मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है तरुण, विज्ञान की तरह ISRO जैसी संस्थाओं के लिए भी सरकार के दिलो दिमाग में ज़्यादा जगह नहीं है, ऐसा हमें महसूस होता है, जबकि ISRO दुनिया के कमर्शियल मार्केट में भी है, कमाई भी कर रहा है।
बिल्कुल कर।
ISRO का प्राइवेटाइजेशन विज्ञान के लिए क्या मायने रखता है?
देखिए, उससे फ़ायदा ये होगा कि आपका जो इन, इनकम है वो बढ़ेगी, क्योंकि कोई भी, मैं एक ऑर्गेनाइजेशन की तरह बात करता हूँ, मैं भी एक प्राइवेट कंपनी में काम करता हूँ और जो मेरा खुद का डिपार्टमेंट है वो ट्रेनिंग डिपार्टमेंट है। तो मेरे मेरा जो डिपार्टमेंट है वो अर्न नहीं करता है, उसमें सिर्फ इन्वेस्टमेंट होती है। अर्निंग जो होती है वो इनडायरेक्ट होती है, right. Same goes for ISRO कि ISRO जो अभी तक करते आया था, अगर मैं फॉरेन लॉन्चेस की बात कर हटा दूँ तो वहाँ पे हम सिर्फ इन्वेस्ट कर रहे थे, हमें वहाँ से रिटर्न नहीं मिल रहा था।
जी,
रिटर्न अब आने लगा है जब हम दूसरे कंट्रीज़ के सैटेलाइट लॉन्च करते हैं। And I was just checking out figures and हमने एक बिलियन डॉलर से ज़्यादा कमाए हैं इन लॉन्चेस के साथ। नंबर ज़्यादा भी हो सकते हैं थोड़े से, तो इन लॉन्चेस से कमाए हैं। नाउ हम क्या चाहते हैं कि ISRO किस पे फोकस करे, टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट पे और टेक्नोलॉजी एग्जीक्यूशन पे, या फिर उसकी मार्केटिंग और सेल्स पे। तो अगर हम मार्केटिंग और सेल्स के लिए एक अलग से आर्म बना देते हैं और उसको ये जिम्मेदारी देते हैं कि आपका काम है, आप बिजनेस लेके आइए, टेक्नोलॉजी बनाना, डेवलप करना, उसको एग्जीक्यूट करना, उसके लिए हमारी साइंटिस्ट की टीम है जो कि बहुत केपेबल है और वो अपना काम अच्छे से जानती है।
जी जी।
तो अगर इसको अलग रखा जाएगा तो उसका बेनिफिट आपको नजर आएगा।